हेलो दोस्तों, नमस्कार। Welcome to this amazing platform top ten classes. मैं अभिषेक कुमार आपको गणित पढ़ा रहा हूं, जिसमें हम लोग त्रिकोणमिति पढ़ रहे हैं। पिछली वीडियो में हमने त्रिकोणमिति की प्रश्नावली तीन दशमलव दो की पाँच सवालें हल की थी। आज की इस वीडियो में हम प्रश्नावली को ख़त्म समाप्त करेंगे और आगे के लिए कुछ और भी पढ़ेंगे। तो देखिए, शुरू करते हैं आज की वीडियो। सवाल नंबर है छः, प्रश्नावली तीन दशमलव की सवाल छः से पाँच तक सवालें हमने क्या की थी, पिछली वीडियो में लगाई थी, वो प्ले लिस्ट में उपलब्ध है, उन्हें जाके जरूर देख लीजिए। कह रहे हैं कि साइन सात सौ पैंसठ अंश का मान ज्ञात कीजिए। साइन सात सौ पैंसठ अंश का क्या ज्ञात कीजिए, मान ज्ञात कीजिए। हम लोगों ने त्रिकोणमिति में चतुर्थांश में ए, एस, टी और सी के बारे में पढ़ा है। ए फॉर ऑल होता है, ऑल पॉजिटिव, एस फॉर होता है साइन और कॉस पॉजिटिव, टी फॉर होता है टेन और कॉट पॉजिटिव, सी फॉर होता है कॉस और सेक पॉजिटिव। ये दोनों पॉजिटिव हैं, ये दोनों पॉजिटिव हैं, ये दोनों क्या है, पॉजिटिव हैं, और ये हमारा क्या है, ऑल पॉजिटिव है। ठीक है, देखिए प्रश्नावली तीन दशमलव दो में हमने साइन सात सौ पैंसठ अंश का मान हमसे पूछा गया है। हम क्या करेंगे, साइन सात सौ पैंसठ अंश को क्या करेंगे, इन खानों में मतलब त्रिकोणमिति के चतुर्थांशों में ले आएंगे और वहां इसका क्या करेंगे, मान ज्ञात करेंगे। वैसे अगर हम आपको बताएं तो जो त्रिकोणमिति अनुपात होते हैं उनकी वैल्यू क्या होती है, फिर से वही आती है। कब, टू पाई के बाद, एक चक्कर पूरा हो जाने के बाद उनका मान फिर से क्या आने लगता है, वही आने लगता है। इसलिए इस प्रकार के सवालों को लगाने के लिए हम जो सूत्र का प्रयोग करते हैं उसमें होता है तीन सौ साठ गुणे एन प्लस माइनस थीटा। क्या होता है, तीन सौ साठ गुणे एन प्लस माइनस क्या, थीटा। इस प्रकार के सूत्र का क्या करते हैं हम, इस प्रकार के सवाल को लगाने के लिए प्रयोग करते हैं। देखिए जैसे हमारे पास साइन सात सौ पैंसठ डिग्री है, तो इसे कैसे लिखेंगे, इसे लिखेंगे साइन कितना, तीन सौ साठ गुणे कितना, दो जो दो से गुणा कर देते हैं। अगर तीन सौ साठ में हम दो से गुणा करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, सात सौ बीस मिलेगा। तीन सौ साठ गुणे का दो बराबर कितना हो जाएगा, सात सौ बीस। सात सौ बीस में हम कितना जोड़ दें कि पैंसठ पर पहुंच जाएं, तो वो कितना है, पैंतालीस है। तो हमने क्या कर दिया, तीन सौ साठ गुणे दो प्लस क्या कर दिया, पैंतालीस। ठीक है, जो आंसर मिल रहा है वो हमें क्या मिल रहा है, साइन तीन सौ साठ गुणे दो, ये हो जाएगा तीन सौ साठ गुणे दो प्लस पैंतालीस, मतलब साइन तीन सौ साठ प्लस, मतलब हमें क्या करना है, यहां से लेकर यहां तक एक चक्कर, फिर यहां से लेकर यहां तक फिर से एक चक्कर, तीन सौ साठ गुणे दो है, दो चक्कर हो गया, प्लस क्या करना है, पैंतालीस। यहां से अगर पैंतालीस ऐड करोगे तो किस खाने में आ जाएंगे, पहले खाने में, और पहले खाने में ऑल क्या होता है, पॉजिटिव होता है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा साइन पैंतालीस अंश। क्या हो जाएगा, साइन पैंतालीस अंश। तो साइन पैंतालीस अंश का मान कितना होता है, हम लोगों ने टेबल बनाई थी जिसमें साइन पैंतालीस अंश का मान होता है एक बटा करणी में दो। ये हो गया क्या आपका आंसर। ये जिसका मान है वो कितने का मान है, साइन सात सौ पैंसठ का, साइन सात सौ पैंसठ डिग्री का, ठीक है ना, ये है। आगे देखिए, बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, अगला प्रश्न है हमारा कॉसेक माइनस चौदह सौ दस अंश। क्या है, सवाल नंबर सात है, कॉसेक माइनस चौदह सौ दस अंश, कॉसेक माइनस चौदह सौ दस अंश, हमें इसे बदलना है। ध्यान से देखिए, कॉसेक माइनस चौदह सौ दस अंश का मतलब है कि सबसे पहले तो हम इस माइनस को बाहर कर लें, ये हो जाएगा माइनस कॉसेक चौदह सौ दस अंश, ठीक है। आइए क्या कर देते हैं, तीन सौ साठ को लेकर के इसे घुमाते हैं, तो तीन सौ साठ ले लिए हम। तीन सौ साठ में कितने से गुणा करें कि चौदह सौ के नज़दीक पहुंच जाएं, तो चलिए चार से गुणा कर देते हैं। चार से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा जीरो, चार छः चौबीस, हासिल दो, चार तीन बारह और दो चौदह, चौदह सौ क्या हो जाएगा चालीस, जबकि हमें चाहिए कितना चौदह सौ दस, तो हम लोग क्या करेंगे इसमें से घटा देते हैं कितना तीस, तो यहाँ मिल जाएगा चौदह सौ कितना दस, ठीक है ना। मतलब ये हो जाएगा हमारा माइनस कॉसेक कितना तीन सौ साठ गुणे चार माइनस तीस, ठीक है। देखिए तीन सौ साठ गुणे चार करेंगे चौदह सौ चालीस, उसमें से तीस घटा देंगे तो कितना हो जाएगा चौदह सौ दस, मतलब हमारा आंसर हो जाएगा माइनस कॉसेक कितना। देखिए अब ध्यान से देख लीजिए फिर से, हम लोग यहाँ जिस खाने में है उस खाने की बात करें तो ये हमारा खाना का कौन सा खाना है, चौथा खाना है। कैसे, क्योंकि भैया चार चक्कर जब आप घूम लिए, एक चक्कर, दो, तीन और ये एक, दो, फिर तीन, अब चौथे चक्कर में आप यहाँ आए, यहाँ पहुंचे, उसके बाद क्या कर रहे हैं, इसी में से घटा रहे हैं, इसके में से घटा रहे हैं, तो इसका मतलब किस खाने में, चौथे खाने में। और चौथे खाने में कौन कौन पॉजिटिव होता है, कॉस और सेक पॉजिटिव होता है, बाकी सब निगेटिव होता है। इसका मतलब यहाँ जो आंसर आएगा वो आएगा माइनस तीस अंश, ठीक है। तो ये माइनस फिर से बाहर आ जाएगा, तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस कॉसेक कितना तीस अंश। और कॉसेक तीस अंश का जो मान होता है वो साइन तीस अंश के मान का क्या होता है, उल्टा। साइन तीस अंश का मान होता है एक बटा दो, तो कॉसेक माइनस चौदह सौ दस अंश का जो मान हो जाएगा वो कितना हो जाएगा दो, ठीक है ना। ये है आपके क्या कॉसेक माइनस चौदह सौ दस अंश का मान। बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर, जिसमें हमसे कहा गया है टेन उन्नीस पाई बाई तीन का क्या ज्ञात कीजिए, मान ज्ञात कीजिए। टेन उन्नीस पाई बाई तीन, <clears throat> देखिए सवाल नंबर आठ है हमारे पास, टेन उन्नीस पाई बाई तीन। देखिए टेन उन्नीस पाई बाई तीन है तो टेन उन्नीस पाई बाई तीन पर हम पहुंचे कैसे हैं ये ध्यान से देखिए जरा। अगर हम लोग इसे ऐसे लिख दें कि टेन इसमें भाग दीजिए। अगर आप इसमें भाग लगाएंगे तो कितना हो जाएगा, तीन छह अट्ठारह, छह बार पूरा पूरा चला जाएगा। तो इसे ऐसे लिख देते हैं छह पाई प्लस कितना हो जाएगा, छह पाई प्लस पाई बाई तीन, कितना हुआ तीन छह अठारह, अठारह एक उन्नीस बटा तीन, टेन छह पाई प्लस पाई बाई तीन, मतलब समझ रहे हैं छह पाई, छह पाई का मतलब क्या हो जाएगा, यहां से यहां तक आएंगे एक पाई, फिर यहां से यहां तक आएंगे दो पाई, यहां से यहां तक आएंगे तीन पाई, यहां से यहां तक चार पाई, यहां से यहां पांच पाई, यहां से यहां कितना छह पाई, मतलब यहां पर, ठीक है। और उसमें जोड़ रहे हैं, क्या कर रहे हैं, जोड़ रहे हैं। जोड़ने का मतलब हम लोग किस खाने में आ गए, प्रथम चतुर्थांश में आ गए। और प्रथम चतुर्थांश में क्या होता है, ऑल पॉजिटिव होता है। त्रिकोणमिति के छह के छवों अनुपात क्या होते हैं, इसमें धनात्मक होते हैं। तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा क्या, टेन पाई बाई तीन, क्या हो जाएगा, टेन पाई बाई तीन। और टेन पाई बाई तीन का मतलब होता है रेडियन में, पाई बाई तीन रेडियन में है और इसका डिग्री में मतलब होता है साठ डिग्री। कितना होता है, साठ डिग्री। और टेन साठ अंश का मान जो होता है वो होता है करणी में तीन। तो ये रहा किसका मान, ये हो गया आपका टेन उन्नीस पाई बाई तीन का मान, टेन उन्नीस पाई बाई तीन का मान, ठीक है। ये रहा आपके टेन उन्नीस पाई बाई तीन का मान। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, जिसमें हमसे पूछा गया है क्या, साइन, सवाल नंबर नौ है, साइन माइनस ग्यारह पाई बटा तीन का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। सबसे पहली बात हम लोग क्या करेंगे, इसे माइनस को बाहर निकालेंगे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा माइनस साइन ग्यारह पाई बाई तीन, ग्यारह पाई बाई तीन, तीन से भाग दीजिए तो इसमें तो तीन बार पूरा पूरा चला जाएगा, तीन तिरिक का नौ और बचेगा कितना दो। तो इसे हम लोग कैसे लिख सकते हैं, इसे लिख सकते हैं माइनस साइन कितना, तीन तिरिक का नौ, तो नौ पाई, कितना पाई, अच्छा गलत हो जाएगा, यहाँ तीन पाई लिखेंगे, कितना लिखेंगे, तीन पाई प्लस तीन तिरिक का नौ और दो पाई बटा कितना तीन, ठीक है। ये देखिए तीन तिरिक का नौ और नौ और दो ग्यारह पाई बाई तीन। अब देखिए तीन पाई, कितने पाई, तीन पाई, एक चक्कर में पाई, यहां से आएंगे दो पाई, यहां से आएंगे तीन पाई, समझ रहे हैं ना। हमारे पास कितना है, तीन पाई है, और तीन पाई में हम टू पाई बाई तीन जोड़ रहे हैं, कितना जोड़ रहे हैं, टू पाई बाई तीन। हमें ग्यारह चाहिए तो इसे क्या कर देते हैं, इसे चार बार लेके चले जाते हैं, कितना लेके चले जाते हैं, चार बार, क्योंकि तीन सौ साठ पे जाना है, चार बार लेके जाएंगे और उसमें से पाई बाई तीन क्या कर देते हैं, घटा देते हैं। देखिए तीन चौक बारह और बारह में से एक निकल जाएगा तो ग्यारह पाई बाई तीन हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए चार पाई का मतलब कितनी बार, दो चक्कर, और दो चक्कर में ये एक और ये दो, उसमें से घटा रहे हैं तो इस कौन सा खाना होगा, चौथा खाना होगा। चौथे खाने में कॉस और सेक पॉजिटिव होते हैं, बाकी सब क्या होते हैं, निगेटिव होते हैं। ये क्या हो जाएगा, माइनस साइन माइनस Minus sine minus pi by तीन, और माइनस बाहर आएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस साइन क्या हो जाएगा, पाई बाई तीन, और पाई बाई तीन का मतलब डिग्री में होता है साइन साठ डिग्री, साइन साठ का मान हो जाएगा कितना, करणी में तीन बटे दो। ठीक है, ये रहा आपका किसका मान, साइन माइनस ग्यारह पाई बटे तीन का मान करणी में तीन बटे दो। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा कॉट माइनस पंद्रह पाई बाई चार, कॉट माइनस पंद्रह पाई बाई चार। देखिए कॉट माइनस पंद्रह पाई बाई चार है तो सबसे पहले कॉट को क्या कर लेते हैं, बाहर कर लेते हैं, तो ये कॉट हो जाएगा माइनस कॉट पंद्रह पाई बाई चार। ठीक है, कितनी बार इसे तोड़ लीजिए, इसे तोड़ेंगे तो ये हो जाएगा कितना, माइनस कॉट चार पाई माइनस पाई बाई चार। देखिए चार चौक सोलह, चार चौक सोलह, और सोलह में से एक निकल जाएगा तो कितना हो जाएगा, पंद्रह पाई बाई चार। देखिए अगर हम लोग खाने की बात करें तो फोर पाई कह रहा है दो चक्कर, कितना चक्कर, दो चक्कर, और दो चक्कर में से पाई बाई फोर घटा रहे हैं, इसका मतलब खाना कौन सा, चौथा खाना, और चौथे खाने में ये भी क्या होता है, निगेटिव होता है, इसलिए कॉट माइनस पाई बाई फोर, तो ये हो जाएगा कॉट पाई बाई फोर, और कॉट पाई बाई फोर का मान कितना होता है, एक होता है। ठीक है, कॉट पाई बाई फोर का मतलब डिग्री में इसका मान हो जाएगा 45 डिग्री, तो कॉट पैंतालीस का मान कितना होता है, एक होता है। ठीक है, इस प्रकार आपकी प्रश्नावली तीन दशमलव दो की सभी सवालें क्या हो गई हैं, समाप्त हो गई हैं। अब हम अगली प्रश्नावली को पढ़ने के लिए कुछ महत्वपूर्ण सूत्रों पर चर्चा करेंगे। आप उन्हें ध्यान से देखें और अपनी नोटबुक में नोट कर लें और उन्हें कंठस्थ भी करने का प्रयास करें। बाकी हम लोग सवालों के माध्यम से उसे क्या करेंगे, कंठस्थ करेंगे। ठीक है, देखिए सबसे पहले हम देखेंगे दो कोणों के त्रिकोणमिति योग, दो कोणों के योग और अंतर पर आधारित सूत्र। ठीक है ना, सबसे पहले हम लोग क्या देखेंगे, दो कोणों पर आधारित योग एवं अंतर पर सूत्र। ठीक है, कौन कौन से सूत्र होने वाले हैं दो कोणों पर आधारित? तो दो कोणों पर आधारित जोड़ और घटाने पर आधारित सूत्रों पर हम चर्चा करेंगे। पहला हमारा सूत्र है, अगर देखें तो सबसे पहले सूत्र पर चर्चा कर रहे हैं जिसमें क्या है हमारे पास, साइन यक्स प्लस वाई। ठीक है, दूसरा जो सूत्र है वो हमारा क्या है, साइन यक्स माइनस वाई। ठीक है, देखिए ये दो कोणों के क्या है, जोड़ पर आधारित है, ये किस पर आधारित है, घटाने पर आधारित है। इसी प्रकार से कॉस के लिए देखें तो कॉस यक्स प्लस वाई हो जाएगा, और चौथा देखें तो कॉस क्या हो जाएगा, यक्स माइनस वाई हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़े हम लोग तो हम लोग ये भी देख सकते हैं क्या, tan x plus y tan x plus y और क्या हो जाएगा tan x minus y. ठीक है, अब हम इन सूत्रों को लिखेंगे कैसे। साइन x प्लस वाई है, क्या है, साइन x प्लस वाई है। इसे साइन x प्लस वाई में x की जगह a y की जगह b, मतलब आप क्या कर सकते हैं, जो अचर है, अचर तो यहां नहीं है, अचर नहीं, चर जो है, जो कौन है, चर है, उसे क्या कर सकते हैं आप, रिप्लेस कर सकते हैं अपने हिसाब से। जैसे x हमने लिखा, आप क्या लिख सकते हैं, a लिख सकते हैं, b लिख सकते हैं, c d भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, साइन x प्लस वाई है तो क्या हो जाएगा, ये पहले आएगा साइन x, फिर कौन आएगा, कॉस वाई। क्या होगा, पहले साइन फिर कौन, कॉस। अगर बीच में प्लस है तो कौन सा चिन्ह आएगा, प्लस का चिन्ह आएगा। और जब साइन पहले था वो अब बाद में हो जाएगा, अर्थात कॉस एक्स हो जाएगा और कौन हो जाएगा, साइन वाई। ठीक है, sine a x plus y बराबर sine x cos y plus cos x sine y. इसी प्रकार से माइनस वाला देखें तो माइनस वाले में हो जाएगा sine x cos y plus की जगह क्या हो जाएगा, minus cos x sine y. ठीक है, ये हो गया। कॉस एक्स प्लस वाई देखिए, कॉस एक्स प्लस वाई, तो कॉस वाले फॉर्मूले में आपको ध्यान रखना है कि दोनों जो होता है, जैसे यहां देखिए साइन कॉस दोनों मिलके आ रहे हैं, लेकिन कॉस के दोनों फॉर्मूलों में कॉस कॉस ही आता है और साइन साइन ही आता है। देखिए कॉस एक्स प्लस वाई है, इसका फॉर्मूला हो जाएगा cos x cos y, cos x cos y minus, अगर यहां प्लस है तो आंसर में क्या आएगा, माइनस। लेकिन साइन में ऐसा नहीं होता, साइन में यदि प्लस है तो आंसर क्या रहेगा, प्लस रहेगा, अगर माइनस है तो आंसर क्या रहेगा, माइनस रहेगा। लेकिन कॉस में यदि प्लस है तो आंसर माइनस और माइनस है तो आंसर प्लस। तो यहां क्या हो जाएगा, साइन ए साइन बी। अगला देखिए यहां माइनस लगा है, इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, cos x cos y plus sine x sine y. ठीक है, आगे देखिए टेन एक्स प्लस वाई है तो टेन एक्स प्लस वाई का क्या हो जाएगा, tan x plus tan y upon one minus tan x into tan y. ठीक है, टेन एक्स प्लस वाई का फॉर्मूला होता है tan x plus tan y upon one minus, plus सूत्र रहेगा तो अंश में प्लस रहेगा और हर में माइनस रहेगा, और यदि माइनस है तो अब अंश में क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा और हर में क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। ठीक है ना, ये क्या हो गया, tan x minus tan y upon one minus one plus tan x into tan y. इसी प्रकार से हम लोग कॉट एक्स प्लस वाई और कॉट एक्स माइनस वाई का भी देखते हैं। देखिए सातवां सूत्र किसका? कॉट एक्स प्लस वाई, आगे कॉट एक्स माइनस वाई, ठीक है। देखिए कॉट एक्स प्लस वाई और कॉट एक्स माइनस वाई का पहले देख लेते हैं, ठीक है। कॉट एक्स प्लस वाई और कॉट एक्स माइनस वाई का होता है क्या? Cot x cot y minus one. अगर देखिए ध्यान सुनिए, जैसे हम लोगों के टेन में अगर प्लस है तो अंश में कौन आता है? प्लस, और यदि टेन में माइनस है तो हर में अंश में कौन आता है? माइनस, और उसका उल्टा जो चिन्ह होता है वो कहाँ आता है? हर में आता है। तो कॉट की बात करें तो कॉट में क्या होता है? यदि प्लस है तो ऊपर क्या आएगा, अंश में क्या आएगा? माइनस आएगा, और हर में क्या आएगा? प्लस आएगा। लेकिन यहाँ कॉट वाई प्लस क्या लिखा जाएगा? कॉट एक्स लिखा जाएगा। ध्यान दीजिएगा, कॉट एक्स माइनस वाई लिख रहे हैं तो ये हो जाएगा cot x into cot y plus one upon cot y minus cot x, ठीक है। ये रही कॉट एक्स प्लस वाई और कौन? कॉट एक्स माइनस वाई की बात। आगे देखिए कॉट एक्स प्लस वाई और कॉट एक्स माइनस वाई के बाद हम लोग आगे बढ़े तो देखते हैं कॉस टू एक्स का फॉर्मूला। किसका? कॉस टू एक्स का। देखिए कॉस टू एक्स का जो फॉर्मूला है वो एक से अधिक फॉर्मूलों के लिए है, ठीक है। जैसे कॉस टू एक्स है तो इसका सबसे पहला फॉर्मूला जो आता है वो आता है cos square x minus sine square x, ठीक है, सबसे पहला फॉर्मूला है। दूसरी बात, इसके लिए और जो दूसरा फॉर्मूला आता है वो होता है two cos square x minus one. आगे इसके लिए और जो फॉर्मूले आते हैं उन फॉर्मूले में नंबर है one minus two sine square x का, ठीक है। आगे देखिए, आगे देखें तो cos टू एक्स का जो फॉर्मूला होता है वो tan के पद में भी होता है। किसमें होता है? tan के पद में भी होता है, जिसमें क्या होता है, ये tan के पद में फॉर्मूला होता है one minus tan square x upon one plus tan square x. ये सिर्फ और सिर्फ एक सूत्र के लिए है, किसके लिए? cos टू एक्स के लिए। आप cos टू एक्स को चाहे ये बोले, ये बोले, ये बोले, ये बोले, वो हम अपनी आवश्यकता के हिसाब से इन सभी में से किसी भी एक का क्या करते हैं, सवालों में प्रयोग करते हैं। तो ये cot टू एक्स का सूत्र रहा, cos टू एक्स का, ठीक है। आगे देखें तो sin टू एक्स का, किसका? sin टू एक्स का। sin टू एक्स का फॉर्मूला जो है वो एकदम सिंपल है। कैसा? मतलब sin two x two sine x into cos x, ठीक है। ये रहा किसका फॉर्मूला? sin टू एक्स का। लेकिन हाँ, sin टू एक्स का फॉर्मूला tan के पद में भी है। tan के पद में इसका फॉर्मूला होता है two tan x upon one plus tan square x. ये किसका है? साइन का है, साइन का है, किसके पद में? tan के पद में फॉर्मूला है, ठीक है। आगे देखें, साइन कॉस टू एक्स हो गया, साइन टू एक्स हो गया। आगे देखिए अगले फॉर्मूले में अगर हम लोग देखें तो अगले फॉर्मूले में हमारे पास क्या हो जाएगा? tan टू एक्स। क्या हो जाएगा? Tan two x. Tan two x का देखें तो tan टू एक्स का जो फॉर्मूला होता है वो फॉर्मूला होता है Two tan x upon one minus tan square x, ठीक है। ये किसका फॉर्मूला है? टेन टू एक्स का, two tan x upon one minus tan square x. आगे देखते हैं, हमारे पास अभी और भी फॉर्मूले हैं। साइन थ्री एक्स का है, किसका है? साइन थ्री एक्स का, ठीक है। अगला है कॉस थ्री एक्स का, अगला है टेन थ्री एक्स का, अगला है कॉट थ्री एक्स का, ठीक है। आइए थ्री एक्स के सभी फॉर्मूलों को क्या कर लेते हैं, पूरा कर लेते हैं। सबसे पहले किसका? साइन थ्री एक्स का। देखिए <clears throat> साइन थ्री एक्स का फॉर्मूला होता है three sine x minus four sine cube x. किसका? Three sine x minus four sine cube x, ठीक है। अगला देखें तो यह हो जाएगा कॉस एक्स का, कॉस तीन एक्स का हो जाएगा चार cos cube x minus three cos x. ये किसका फॉर्मूला है? कॉस थ्री एक्स का है। टेन का देखें तो टेन का हो जाएगा three tan x minus four tan square x upon, ठीक है, क्या हो जाएगा one minus three tan square x. ये हो जाएगा किसका फॉर्मूला? टेन थ्री एक्स का। और टेन थ्री एक्स के बाद कॉट की कोई खास जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि कॉट को हम लोग क्या कर लेते हैं, टेन के रूप में परिवर्तित कर लेते हैं, one upon tan, one upon tan three x लिख लेते हैं, ठीक है। तो कॉट में हम लोग नहीं जा रहे हैं। अब देखते हैं cos x plus cos y का फॉर्मूला, किसका? Cos x plus cos y, ठीक है, जिसे हम लोग c प्लस डी के नाम से जानते हैं, जिसे हम लोग किसके नाम से जानते हैं? C प्लस डी के नाम से। तो cos c plus cos d के लिए फॉर्मूला हो जाएगा क्या? दोनों cos में ही रहेगा, दोनों कैसे रहेगा? Cos में रहेगा। फॉर्मूला हो जाएगा two cos x plus y by two into cos x minus y by two, ठीक है। ये किसका फॉर्मूला है? Cos x plus y का। क्या हो जाएगा? Two cos x plus y by two into cos x minus y by two, ठीक है। ये cos c प्लस डी का फॉर्मूला है। आगे देखिए, आगे क्या हो जाएगा? Cos, cos x minus y, cos x minus cos y, ठीक है। Cos x minus cos y का देखें तो क्या हो जाएगा, इसमें एक में साइन आएगा, अच्छा cos माइनस है, दो दोनों में क्या आएगा, साइन आएगा, minus two sine x plus y by two into sine y minus x by two, ठीक है। ये रहा क्या आपके लिए, ये आपके लिए क्या है, cos x minus cos y का फॉर्मूला। अच्छा ये सॉरी, यहाँ क्या रहेगा, अगर हम लोग माइनस पहले से लगाए रहेंगे तो ये क्या आएगा, x माइनस वाई ही आएगा। यदि आप ये माइनस पहले नहीं लगाते हैं तो इसे क्या लिखेंगे, y माइनस क्या लिखेंगे, x लिखेंगे, ठीक है। देखिए और आगे किसका, ये तो cos के लिए हो गया ना, साइन के लिए देखिए sine x plus sine y और कौन, sine x minus sine y, ठीक है, ये है। और कौन है, और फॉर्मूला है Two cos x into cos y, two cos x into cos y, ठीक है। और फॉर्मूला है minus two sine x into sine y, two sine x into cos y, two sine x into कौन, कॉस वाई, और two cos x into sine y, two cos x into कौन, साइन वाई, ठीक है। देखिए सबसे पहले sine x plus sine y का देख लीजिए। Sine x plus sine y का क्या हो जाएगा, two sine x plus y by two into cos x minus y by क्या हो जाएगा, टू, ठीक है। साइन एक्स माइनस वाई, तो इन दोनों में क्या आएगा, कॉस, दोनों में ही क्या आने वाला है, <clears throat> एक में इसमें कॉस कॉस ही आएगा, या cos x plus cos y में दोनों कॉस कॉस आया, अच्छा कॉस एक्स माइनस वाई में दोनों साइन साइन आया, ठीक है। यहाँ हो जाएगा sine x minus sine y में एक साइन आएगा और एक क्या आएगा, कॉस आएगा, लेकिन इसमें पहले कौन आएगा, कॉस आएगा, cos x plus y by two into sine x minus y by two, ठीक है ना। ये रहा आपके लिए। आगे बढ़ते हैं हम लोग, two cos x into two, two cos x into y के लिए फॉर्मूला हो जाएगा कॉस एक्स प्लस वाई एक ब्रैकेट में plus cos x minus y अगले ब्रैकेट में, ठीक है। अगला minus two sine x into क्या है हमारे पास, साइन वाई है, इसके लिए फॉर्मूला क्या हो जाएगा, cos x plus y minus cos x minus y, ठीक है। अगला देखिए ये हमारे पास क्या है, two sine x into cos y, इसके लिए फॉर्मूला हो जाएगा क्या, sine x plus y plus sine x minus y, ठीक है। ये हो जाएगा sine x plus y into sine क्या, एक्स माइनस वाई, ठीक है। इसके लिए फॉर्मूला क्या हो जाएगा, sine x plus y minus sine x minus y, ठीक है। इस प्रकार आपको अगली प्रश्नावली पढ़ने के लिए जिन महत्वपूर्ण सूत्रों की जरूरत पड़ने वाली है उन सभी सूत्रों पर हम लोगों ने क्या की है, चर्चा की है। आगे आने वाली प्रश्नावली कौन सी, तीन दशमलव तीन दशमलव तीन को हम इन सूत्रों द्वारा क्या करेंगे, हल करेंगे। I hope video आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।